नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज और आपकी Apni E Kaksha में स्वागत है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि AKTU Lucknow जो है आपको even semester का examination online मोड में कराने वाला है। उसके रिगार्डिंग जो है उन्होंने बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस जो हैं वो दिए हैं कि कब क्या बच्चों को करना है। उसी के संदर्भ में जो है आगे आज हम लोग इस वीडियो में बात कर रहे हैं, जिससे कि यहाँ पर आपको ये पता चलेगा कि हम अपना online examination के लिए registration कैसे करें। उसका User ID Password जो आपको AKTU login पे ऑलरेडी अवेलेबल है, जिससे रिलेटेड की एक वीडियो हम लोगों ने ऑलरेडी बनाया हुआ है। अगर आपने अगर वो नहीं देखा है तो आप जाके देख सकते हैं। मैं उसका link जो है ऊपर आई बटन पे डाल दूंगा, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। तो यूनिवर्सिटी कहती है कि आपको क्या करना है, ये जो यूआरएल है A K two exam dot in, यहाँ पे क्लिक करने पे आपको जो पेज खुल के आएगा वो कुछ इस तरीके का होगा। और वहाँ पर आपको क्या करना है, अपने लॉगिन क्रेडेंशियल का इस्तेमाल करना है, यानी कि User ID और Password का इस्तेमाल करना है। User ID और Password आपके AKTU के लॉगिन पे मिल जाएगा। आप उस User ID और Password को जैसे यहाँ पे डालेंगे, फिर कंटिन्यू करेंगे। और इसमें इंस्ट्रक्शन दिया जा रहा है कि आप कोशिश करें कि गूगल क्रोम इस्तेमाल करें या फिर मोजिला। गूगल क्रोम जो है 75 वर्जन से ऊपर होना चाहिए और मोजिला जो है या फायरफॉक्स जिसको कहते हैं वो 70 के ऊपर होना चाहिए, उसका जो वर्जन बताया गया है। और ध्यान रखना है कि ये सफारी पे वर्क नहीं करेगा। सफारी भी एक ब्राउज़र ही है, उस पर वर्क नहीं करेगा। आपको मेनली फोकस करना है दो ब्राउज़र पे, या तो गूगल क्रोम हो या फिर आपका मोजिला फायरफॉक्स हो, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये चीज़ बताई गई है। फिर आप यहाँ पे लॉगिन करेंगे। जैसे ही आप यहाँ लॉगिन करेंगे आपके सामने एक registration फॉर्म इस तरीके का खुल के आएगा, जिसमें मोस्ट प्रोबेबली जैसा यहाँ पे कहा गया है उसके अकॉर्डिंग आपको सब कुछ फिल्ड रहेगा। सिर्फ आपको क्या करना है, चेक करना है। जैसे कि यहाँ पे आपका लॉगिन ID, आपका नाम, आपका कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल ID, आपका एड्रेस, सॉरी ये exam जो भी आपका है, किस semester का exam हो रहा है वो, सब्जेक्ट का नाम, कोड, सारी चीज़ें यहाँ पे वो डिस्प्ले करेंगे। ठीक है, अगर इनमें कोई भी चीज़ गलती है ना, अगर कहीं पे भी आपको लगता है गलत है, इन the sense आपका कॉन्टैक्ट नंबर में कहीं प्रॉब्लम है या आपके ये जो सब्जेक्ट्स लिखे हैं इनमें कहीं पे कोई प्रॉब्लम है, तो आपको क्या करना है, कहा गया है देखिए, in case of any discrepancy You can visit E R P A K two dot A C dot in and make then changes. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब बस ये है कि आपको क्या करना है, आप अपना अगर इसमें कोई करेक्शन की रिक्वायरमेंट है तो आप अपने ए के टू की लॉगिन पर जाइए और वहाँ पे चेंजेस कर दीजिए, क्योंकि ये जैसे कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल ID वहीं से चेंज हो सकता है। तो करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, 48 आवर का इंतजार करना। Changes will be affected reflect in 48 hours in the exam registration portal. यानी कि यहाँ जब आप करेंगे अगर कोई चेंजेस ए के टू ई आर पी पे तो 48 घंटे लगेंगे आपको यहाँ पे वो चेंजेस को रिफ्लेक्ट होने में। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। यानी कि आपको अगर कोई करेक्शन करना है तो आप कर लें और 48 आवर्स के बाद दोबारा यहाँ लॉगिन करने की कोशिश करें। अब ध्यान रखना है, यहाँ पे एक और चीज़ कही गई है कि smartphone, laptop, desktop with camera and mic is required to take the test, please prefer laptop और डेस्कटॉप, जो कि पिछले सर्कुलर वगैरह में भी वो लोग बार-बार कहते आए हैं कि लैपटॉप या डेस्कटॉप का ही आप इस्तेमाल करें तो वो ज़्यादा बेहतर है। अब एक चीज़ और यहाँ पे ध्यान रखना है, आपको यहाँ पर सब्जेक्ट का नाम दिखा देखना, प्रोग्राम नेम और semester लिखा है और यहाँ पे आपके पेपर कोड वगैरह होंगे। मे बी यहाँ पे डेट भी दिखाए, लेकिन यहाँ नीचे इन्होंने एक चीज़ लिख दी है, for detail schedule of examination kindly refer A K two exam website. यानी कि जो सर्कुलर का पेज होता है वहाँ पर आपको डेट वगैरह अगर वेरीफाई करना है तो आप वहाँ से वेरीफाई करें। फिर आपको क्या करना पड़ेगा, I agree पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे प्रोसीड ऑथेंटिकेशन जो लिखा हुआ है उस पर आप क्लिक कर दीजिए। जब आप क्लिक करेंगे तो आप क्या होगा, नेक्स्ट पेज पे आगे बढ़ जाएंगे। इसमें यह कहा गया है ध्यान रखने के लिए कि छात्रों को roll number, mobile number, email ID, विषय कोड और नाम जैसे विवरण जरूर जांच कर लें। और अगर कोई चेंजेस करेंगे तो यहाँ जैसे मैंने बताया था कि 48 घंटे के बाद प्रदर्शित होगा, तो वो आपको ध्यान रखना है। जब इतना करके आप सबमिट करेंगे तो आप सबमिट हो जाएगा। आप कह रहा है thank you, your application is now completed, kindly log in again for face training. यानी कि फेस ट्रेनिंग के लिए आपको अब दोबारा से लॉगिन करना पड़ेगा। तो अगेन आप फिर से क्या करेंगे, जो अभी हम लोगों ने ऊपर link की बात की थी, जो ये link है इस पर फिर से क्लिक करेंगे और क्लिक करेंगे तो फिर फेस ट्रेनिंग के लिए आपको नेक्स्ट पेज पे ले जाएगा। और क्लिक करेंगे यानी कि लॉगिन पेज पे आने के बाद जब लॉगिन करेंगे तो आपको इस पेज पे ले आएगा। और इस पेज पे आने के बाद आप देखिए तो क्या कह रहा है, Candidate to to rejoin re log in using same credential post log in candidate to face train. तो ये आपको जो है फेस ट्रेनिंग के लिए यहाँ पर लॉगिन जब आप करेंगे तो ले आएगा। अब आप यहाँ पे देखिए क्या कह रहा है, please ensure that your face is in the middle of the frame, यानी कि ये जो फ्रेम दिया हुआ है इसके बीच में आपका रहे चेहरा। Ensure that you are sitting in the well illuminated room, यानी कि अच्छी खासी रोशनी में आप रहें, अंधेरा नहीं होना चाहिए। Please ensure that you are not wearing any mask और हुडी, यानी कि कोई मास्क और हुडी जैसे ठंडियों में ऊपर कैप टाइप का लोग लगा लेते हैं वो सब नहीं रहना चाहिए। Please ensure to use same device while taking the test as used now. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्यों? ये क्या कह रहे हैं कि आप कोशिश करिए कि आप उसी डिवाइस का इस्तेमाल करें जो डिवाइस आप इस समय, यानी कि ये सारे प्रोसेस करते समय इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये करने के बाद मुझे लगता है कि दो बार ये जैसे यहाँ बनाया गया, दो बार फोटो आपको क्लिक करनी होगी और आपको दोनों बार यहाँ जब फोटो आ जाएगी देन नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, कह रहा है कि your face training is completed, kindly log in again, यानी कि आपका जो फेस ट्रेनिंग का काम था वो भी कंप्लीट हो जाएगा। अब आपको फिर से लॉग इन करने के लिए कहेगा। अब जब फिर से आप जब लॉग इन करेंगे तो आपको देखिए क्या कह रहा है, on log in candidate will able to see the examination assigned. Examination assigned आपको मिल जाएगा। Candidate will get just one attempt to complete the examination. अब आपको जो है अगला स्टेप जो है examination अपना कंप्लीट करना है। The examination section page appears as below. जो examination का जो पेज होगा वो कुछ इस तरीके का डिस्प्ले होगा। तो आपको पहले तो mock test होना है, तो आप यहाँ पर यानी कि जब आपकी फोटो वगैरह अच्छे से खिंच जाएगी तब आपको mock test पे ले आएगा, और mock test पे ले आएगा यहाँ पे कंटिन्यू पे आप यहाँ क्या करेंगे, क्लिक कर लेंगे। और उसके बाद जो है जब आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो डेफिनेटली वो चेक करेगा कि जो डिवाइस है वो आपका कंपेटेबल है या नहीं है। तो उसके लिए कह रहा है ये चार चीज़ें चेक करेंगे आपकी, कैमरा, माइक्रोफोन, ब्राउज़र और आपका इंटरनेट स्पीड। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, और इंटरनेट स्पीड पे परेशान नहीं होना है, आपका नॉर्मली आजकल फोर जी फ़ोन है और सब लोग के पास फोर जी सिम भी है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। जब आप क्लिक करेंगे तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, सारे test ऑटोमेटिकली वो डन कर लेगा। उसके बाद आपको क्या इंस्ट्रक्शन है, तो देखिए इसमें कह रहा है as it is a remote proctoring examination please make sure you have a functional webcam on your device, face tracking is enabled for this examination. इसका मतलब है कि ये जो है रिमोट प्रॉक्टरिंग examination है और आपको ध्यान रखना है कि आपका जो डिवाइस है उसमें वेबकैम ज़रूर हो और ये वेबकैम के थ्रू आपके फेस ट्रैकिंग एनेबल रहेगी, यानी कि आपके चेहरे का मूवमेंट वगैरह सब कुछ ये ट्रैक करेंगे। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। फिर इसके बाद आपको कह रहा है candidate need to read the instruction. जब आप लॉगिन करेंगे और वहाँ कैमरे वगैरह ये जो चार स्टेप थी ये जो कि यहाँ पीछे आपको बताया गया ये कर लेगा, तो उसके बाद आपको ये जो है विंडो डिस्प्ले होगी। तो कह रहा है कि candidate needs to read the instruction carefully and check the acceptance button and click on proceed now till the timer is ticking, the button proceed now is grey. अब इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर आप जब इस बटन यहाँ पर टिक लगा लेंगे, जैसे I accept पे नॉर्मली आपको कोई बैंक का फॉर्म भरते हैं या कोई भी फॉर्म भरते हैं तो उसमें रहता है, जैसे यहाँ पर भी आप कर लेंगे टिक, उसके बाद आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, प्रोसीड now पे क्लिक करना है, लेकिन तब तक इंतज़ार करना है जब तक ये ग्रे बटन है ये ग्रे से ग्रीन नहीं हो जाता है, ठीक है। उससे उतनी देर में आपको क्या करना है, पहले कोशिश करनी है ये सारे जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो आप पढ़ लें यहाँ पे प्रोसीड बटन पे क्लिक करने से पहले, ये चीज़ आप ध्यान रखें। तो जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो आप ज़रूर एक बार वहाँ पे डिस्प्ले होंगे, उनको आप एक बार ज़रूर पढ़ें। और देखिए यहाँ पर फिर से वही बात उन्होंने कही है, वेटिंग लॉज में proceed now button turns green when while mean which means the test is ready to be taken. जब ये आपका ग्रे से, ये जो बटन है ग्रे से ग्रीन हो जाएगा तब आप उसको प्रोसीड कर सकते हैं, यानी कि अब आप exam देने के लिए तैयार हैं, जैसे कि यहाँ पे दिखाया गया है कि ये ग्रीन हो जाएगा। अब इसके बाद आपका है प्रोसेस फ्लो के बारे में बात हो रही है। अब देखिए क्या कह रहे हैं, candidate must note that the exam is AI remote proctored and and also image proctored examination, यानी कि आपका एआई बेस्ड भी प्रॉक्टरिंग होगी आपकी, यानी कि एक तरफ से कह सकते हैं कि आपके ऊपर एआई बेस्ड एक तरफ से समझिए कि इन्विजिलेटर लगाया गया है। जैसे कि आप ऑफलाइन मोड में जब पेपर देते थे तो वहाँ इन्विजिलेटर होते थे, वैसे यहाँ पर भी एआई बेस्ड होंगे और आपके प्रॉक्टर भी अलग से असाइन किए जाएंगे। मतलब कोई ह्यूमन भी आपको ट्रैक कर रहा होगा और सॉफ्टवेयर के थ्रू आपकी ट्रैकिंग होगी ही होगी। Hence during the examination if candidate is trying to navigate the other window, यानी कि आप जो मेन exam है उसके अलावा कुछ और खोलने की कोशिश करेंगे स्क्रीन पे, then you will get an navigation warning, तब आपको एक नेविगेशन वार्निंग मिलेगी ना कि आप जो है कुछ गलत कर रहे हैं। Candidates is not allowed to navigate, कह रहा है कि कोई भी बच्चा जो है कैंडिडेट नेविगेट नहीं करेगा, यानी कि एक विंडो से दूसरे विंडो में मूव नहीं करेगा। और जब आप करेंगे तो आपको यहाँ पे देखिए वार्निंग देगा, और देखिए कह रहा है four out of fifteen warning. इसका मतलब है कि मैक्सिमम मुझे लगता है, जैसे इसको अगर हम देखें तो ये पंद्रह बार आपको वार्निंग देगा मैक्सिमम, जो मुझे लगता है। हो सकता है यहाँ पे पंद्रह क्वेश्चन है तो पंद्रह बार वार्निंग है, अगर पचास क्वेश्चन होंगे तो मे बी ये फिफ्टी वार्निंग तक चला जाएगा।
तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि आप जितना कम से कम रहे तो वो ज़्यादा बेहतर, अदरवाइज आपको यूएफएम के केस में वो डाल सकते हैं। अब नेक्स्ट है आपका क्या, आपको इस तरीके का क्वेश्चंस मिलेंगे और उन पे आपको क्या करना होगा, अपने ऑप्शंस टिक करके नेक्स्ट वगैरह पे क्लिक करते जाना। जैसे यहाँ पे नेक्स्ट है, प्रीवियस है, इन सब पे करते जाना है। उसके बाद जो है जब आपका कंप्लीट हो जाएगा exam तो आपको क्या करना है, परीक्षा पूर्ण होने पर सबमिट किया जा सकता है। तब आप क्या करेंगे, जो यहाँ पे सबमिट बटन है या एंड test है उस पर आप क्लिक कर देंगे और आपका exam क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिकली सबमिट हो जाएगा। तो ये आपका क्या था, सबमिशन का था। जैसे कि यहाँ पर भी विंडो दिखाया है और जब आप क्लिक करेंगे तो ये आपसे पूछेगा क्या आप करना चाहते हैं इसको सबमिट, तो आप यस पे ज़रूर क्लिक कर दें। तो आपका क्या हो जाएगा, test सबमिटेड सक्सेसफुली। इस तरीके से आपका क्या हो जाएगा, पूरी तरीके से exam सबमिट हो जाएंगे। अब ये जो इंस्ट्रक्शन है, अगेन वही बातें बताई गई हैं कि आपको कंटिन्यूसली वॉच किया जाएगा, देखा जाएगा प्रॉक्टर के द्वारा और एआई के द्वारा, इसलिए आप कोशिश करें कोई भी गलती इधर उधर से ना करें। और उसके बाद अगर आपको कोई समस्या हो रही है तो आप जो है प्रॉक्टर से चैट कर सकते हैं, ठीक है ना। Proctors can chat with candidate during the examination, candidate can all can use the chat option to clarify doubts if any, यानी कि अगर कोई डाउट है तो उससे भी आप पूछ सकते हैं, किसके, प्रॉक्टर से। Candidate image are being tracked by the proctor, again वही बात कही जा रही है कि आपकी जो है इमेज है वो कंटिन्यूसली क्या की जाएगी, ट्रैक की जाएगी, किसके द्वारा, प्रॉक्टर के द्वारा। तो ये बात आपको विशेष ध्यान रखना, और ये दिखाया जा रहा है इस तरीके से चैट बॉक्स आपको मिलेगा प्रॉक्टर से चैट करने के लिए। और ध्यान रखना है, candidate submit the examination post completing of test. तो अगर आपका जो है candidate submits the examination post completion of the test, अगर आप चाहें तो पहले भी सबमिट कर सकते हैं, ये बात कहने की कोशिश की जा रही है। वंस सबमिटेड, एक बार सबमिट हो गया, candidate will not get a chance to re log in and upload answer sheet. Upload answer sheet उनके लिए है जहाँ पे सब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, तो आपको नहीं परेशान होना, ये जनरल बनाया गया है, आपको पता है आपको ऑब्जेक्टिव ही मिलने वाला है, तो बस इतना ध्यान रखना है कि एक बार आपने सबमिट कर दिया उसके बाद आपको कोई मौका नहीं मिलेगा। तो विशेष ध्यान रखें कि एक बार सबमिट करने से पहले सारी चीज़ें चेक कर लें, उसके बाद ही सबमिट करना, क्योंकि मौका आपको नहीं मिलने वाला है। फिर यहाँ पर इन्होंने फिर से वही बात कही है कि क्या-क्या सिस्टम के रिक्वायरमेंट्स हैं, तो वो कह रहे हैं कि इंटरनेट की बैंडविड्थ मिनिमम 512 के बी का होना चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है। फिर अगर हमारा कंप्यूटर वगैरह है तो दो जी बी रैम या चार जी बी हो तो बहुत अच्छी बात है, वन पॉइंट फाइव गीगा हर्ट्ज़, ये सब जो है प्रोसेसर की बात कर रहे हैं। और विंडोज़, अगर विंडोज़ टेन हो तो और अच्छी बात है। फिर गूगल क्रोम का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप फायरफॉक्स, गूगल क्रोम या फिर फायरफॉक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान रखें। और इसके बाद इसमें एक और बात कही जा रही है, in if your internet disconnects during the submission contact the help centre number provided to you and don't close your window. ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसका ज़रूर ध्यान रखें। कह रहा है कि अगर आपका इंटरनेट कनेक्शन चला जाता है किसी भी कारण से तो आप जो है हेल्प सेंटर पे कांटेक्ट करें, जो कि आपको इंस्ट्रक्शन जब दिया जा रहा होगा ऊपर पहले शुरुआत में, तो उस समय आप उसको ज़रूर कॉपी पे नोट डाउन करके रखें और विंडो को बंद ना करें, यानी कि आपको ये ध्यान रखना है जब जैसे ही नेट आएगा फिर से वो रिकनेक्ट हो जाएगा। नेविगेशन वगैरह की बार बार बात हो रही है और कोशिश करना है कि आप जो है अगर कंप्यूटर भी इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप ध्यान रखें कि विंडोज़ का जो अपडेट आता है या कोई और नोटिफिकेशन आता है वो सब ना आए तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि उसके लिए भी वो नेविगेशन की तरह ही मानेगा कि आप जो है अपना विंडो स्विच कर रहे हैं, इसलिए ध्यान रखें। कह रहा है कि अपनी जो स्टेशनरी है यानी कि पेन, पेंसिल, रबर कटर जो भी आप रखना चाहते हैं, कैलकुलेटर जो कि यूनिवर्सिटी में अलाउड है उनको आप रख सकते हैं, तो ये चीज़ आप ध्यान रखें। फिर कह रहा है कि मोबाइल या लैपटॉप जो भी है वो आप फुल्ली चार्ज रहे या बैकअप के साथ में रहे, वो भी बहुत अच्छी बात है, और उजाले वाले कमरे में बैठें। तो इसे कुछ इंस्ट्रक्शंस थे और इसको फॉलो करते हुए आप क्या कर सकते हैं, बड़े आराम से online registration कर सकते हैं और mock test भी अपना कंप्लीट कर सकते हैं। तो आशा करते हैं कि इस वीडियो से आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी regarding the mock test and online registration of for examination. तो अगर ये आपको वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ Share करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें। धन्यवाद।